महिंदर अपनी XUV7W के अंदर 8 Autonomous Driving Assistance System के साथ XUV7W को launch करने वाली है और जिन लोगों को नहीं पता हुनें बता दूगी 8 Autonomous Driving Features आपको नहीं Toyota Ford चौन ही मिलते हैं नहीं मिलते हैं आपको Ford की Endeavor में लेकिन आपको MG की Gloster में इस सारे features देखने को मिल सकते हैं आए देखते हैं कि 8 Autonomous Driving Features कौन-कौन से हैं पहला है ADAS Advanced Driver Assistance System और दूसरा है Adaptive Cruise Control और तीसरा features है Blend Sport Assist और चोता features है Drowsy Driver Detector और पांचा features है Autonomous Emergency Braking और छटा features है Lane Keep Assist और साथा features है High Beam Assist LED Lights और अखरी features की बात कर लें वो 8 features उसका नाम है Personalized Speed Warning System महिंदर अपने XCV7W के अंदर 8 High Tech Features के साथ XCV7W को launch करने वाली है मतलब कि XCV7W fully high tech features के साथ launch होगी जोगी बहुत ही बढ़िया बात है और जोगी first in segment भी है और अगर आपको व्यूडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना लाइक कर देना और बेल आपको प्रेस कर देना अगर आप चैनल पर नए हो और आपको व्यूडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना लाइक कर देना और बेल आपको प्रेस कर देना ताकि आपके पास नॉटिफिकेशन आती रहें तो चलते हैं वीडियो की तरफ आप बात कर लेते हैं उन 8 Autonomous Driving Assistance System के वारे में कि XCV7W के अंदर ये features किस तरीके से work करेंगे और पहला है ADAS System XCV7W के अंदर ADAS System लाने के बाद accident की chance बहुत कम हो जाएं क्योंकि ये features की मदद से आप बहतर तरीके से driving कर सकते हैं ADAS System, IEB Camera और Sensor से less होता है अगर आपके सामने कोई गाड़ी खड़ी है तो ये sense कर लेता है कि आपने brakes apply किये हैं नहीं किये अगर आपने brake apply नहीं किये हैं तो automatically ये अपने आप brake apply कर देगा जिससे की accident ना हो सके जो कि बहुत ही बढ़ी बढ़ीया बात है और काफी cool features है और ADAS System आपको global market में काफी जादा कारों में आपको देहने को मिल जाएगा और दूसरा है adaptive cruise control इस feature की वज़े से आपको अपनी car की speed limit set कर सकते हैं अगर आपके सामने कोई car चल रही है तो ये cruise control distance बना कर अपनी speed limit को sense करती रहेगी अगर वो सामने कार अगर एकदम से रुग जाती है तो ये adaptive cruise control अपनी brakes अपलाई कर देगा जिससे की accident ना हो सके ये जितने भी सारे features है mostly safety features दिये हुए हैं इसके अंदर जिससे की accident ना हो सके इसलिए इसके अंदर इतने सारे features दिये हुए हैं और तीसरा feature है वो है blind spot assist इस feature की मदद से अगर आप अपनी car drive कर रहे हो और आप right में turn लेना चाते हो लेकिन अचानक से कोई car side से निकलती है तो आपको ये beep के दवारा या sensor के दवारा आपको आपको बता देगा कि एक side में car निकल रही है तो जिससे की accident के chances कम से कम हो सके और चोता features है जो की बहुत ही ज्या करके आपको बता देगा कि आपको rest लेना चाहिए और आप अपने गाड़ी stop कर दो या तो यह feature आपको coffee पीने के लिए काएगा या फिर फीचर आपको गाड़ी बंद करने के लिए काएगा वैसे features है बड़ा कमाल का यह काफी cool है और बढ़िया भी है और चोता है autonomous emergency braking यह features car के अंदर a e b camera से और sensor से less होगा यह feature anytime activity रहता है अगर सामिज आपके car है या कोई wall है कुछ भी है अगर आप brake apply नहीं करते हो तो आपको instrument cluster में brake apply करने के लिए काएगा अगर आप फिर भी brake apply नहीं करते हो तो यह automatically brake apply कर देगा और चटा है lane की possession इस feature की मदद से अगर आप highway पे चल रहे हो 60 mile per hour की speed से अगर आपकी car अपनी line से change होती है तो आपको यह instrument cluster में billing करके बताएगा कि आपकी car lane से change हो रही है जो कि यह काफी बहतर safety feature भी है और साथा feature है high beam assist LED lights जो ही आप सभी को पता है कि xv7w के अंदर booster headlight मिलने वाले जिससे कि highway पर आपकी headlight की range भढ़ जाती जिससे आपको काफी जादा मत मिलती है रात को चलाने में और आखरी है आठवा point वो है personalized speed warning system जो की बहुत ही जादा बहतर है आपकी car के अंदर किसी भी एक family member की आवाज में यह आपको speed कम करने की बोलेगा कि आपकी speed बहुत जादा है प्लीज इसको कम कर लीजिए कुछ इस प्राइस नहीं बता जा रहा है कि इसका प्राइस स्टार्ट हो सकता है वह 14 लाइक से स्टार्ट होकर 21 लाग रूपी स्टार्ट हो सकता है लेकिन टोयटा फोर्जन और फोर्ड नेवर के अंदर भी आपको इतने high-tech features नहीं मिलते लेंगि फिर भी इनका प्राइस इतना ज् तो प्लीज कमेंट सेक्शन ने जुरू बताना और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना लाइक कर देना और बेल आगान को जुरू प्रेस कर देना ताकि जब भी में वीडियो डालू आपको आपको नोटिफिकेशन कौंसती रहे